Hello dear students, last video में हमने हमारी पोएम टू लिटिल हैंड्स को रीड किया था। अब हम इसमें देखेंगे एक्सरसाइज। चलिए पहले इसमें हम देखेंगे कौन-कौन से साइट वर्ड्स आए हैं। तो साइट वर्ड्स तो वैसे इसमें बहुत सारे हैं, लेकिन जो बार-बार आया है वो है वन और टी ओ टू। वैसे इसमें टी डब्ल्यू ओ ये भी बार-बार आया है, तो इसको भी हम साइट वर्ड्स में ले सकते हैं। जो वर्ड्स हमको जल्दी से दिख जाते हैं और जो बार-बार आते हैं उनको हम बोलते हैं साइट वर्ड्स। ठीक है, चलिए अब हम इसकी एक्सरसाइज देखते हैं। सबसे पहले इसमें दिया है न्यू वर्ड्स। तो इसमें कौन-कौन से न्यू वर्ड्स आए हैं? First is H A N D hand, L E G leg, H E A D head, E Y E eye, E A R ear, N O S E nose, M O U T H mouth. तो ये सारे क्या हैं वैसे? ये हैं हमारे बॉडी पार्ट्स, हमारे बॉडी पार्ट्स हैं। और इस पोएम में तो हमारे बॉडी पार्ट्स के बारे में ही बताया गया है, है ना। तो ये सारे न्यू वर्ड्स हैं, इनके आप स्पेलिंग्स अपनी टेक्स्ट बुक से अपनी नोटबुक में लिखेंगे और उनको लर्न करेंगे। Coming to next page, part of body. तो ये भी एक छोटी सी राइम है, इसको आप रीड कर सकते हैं और जिससे कि आप अपने सभी बॉडी पार्ट्स को याद कर सकते हैं। Head, shoulder, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears, and mouth and nose, head, shoulder, knees and toes, है ना। तो इसमें आपको दिखाया भी गया है, ये जो बच्चे हैं इन्होंने अपने अलग-अलग बॉडी पार्ट्स को टच किया है। चलो अब आप बताएंगे कौन से बच्चे ने कौन से बॉडी पार्ट को टच किया है। तो पहले इसका बताइए, इसने कौन सी बॉडी पार्ट को टच किया है? नोज को। Very good. And this girl, head. Well done. This is shoulder. So this one is shoulder and both are shoulders. Okay. Then this girl, this girl touches legs. ये अपनी लेग्स को टच कर रही है। देन नीचे बताइए, this girl mouth. Okay, this boy ears, this girl eyes, and this boy touches his toes. Let's come to the next page. Let us speak. इसमें आपको टीचर के पीछे पीछे बोलना है, रिपीट करना है। चलिए पहले मैं बोलती हूँ, फिर आप मेरे पीछे बोलेंगे। I clap with my hands. Very good. I tap with my feet. I look with my eyes. I walk with my legs. Well done. तो इससे हमें क्या पता चला, हम क्या करते हैं, अपने हैंड से हम करते हैं क्लैप, अपने फीट से हम करते हैं टैप, आई से करते हैं लुक, लेग से करते हैं वॉक, है ना। तो आपको ये सब एक्शन भी पता होने चाहिए कि हम अपने बॉडी पार्ट्स को कैसे कैसे यूज करते हैं। नेक्स्ट पेज पे आते हैं, page number five, talk in pairs. ये एक्टिविटी है, ये आप अपने फ्रेंड्स के साथ करेंगे। जैसे कि ये एक्टिविटी की हुई है नेहा और नितिन नाम के बच्चों ने, है ना। वो आपस में बात कर रहे हैं, वो आपस में पूछ रहे हैं, अपने अपने बॉडी पार्ट्स को बता रहे हैं। तो आप भी अपने फ्रेंड से पूछ सकते हो, ठीक है। जैसे नितिन पूछ रहा है नेहा से, what is this, ये क्या है। Neha says this is my nose. Neha कहती है ये मेरी नोज है। अब नेहा पूछती है what are these, ये क्या है। Then Nitin says these are my shoulders, ये मेरे शोल्डर्स हैं। एक और चीज़ यहाँ पे क्या सीखेंगे, जब हम किसी से पूछते हैं what is this, है ना, जब इज और दिस आता है इसका मतलब उसमें हमें सिर्फ एक ही बॉडी पार्ट का, एक ही चीज़ का नाम बताना है, ठीक है। लेकिन जब हम ये पूछते हैं are these, are these, हमें एक बॉडी पार्ट का नाम नहीं बताना है, जो एक से ज़्यादा होती हैं उनके बारे में बताना है। तो अब की बार नेहा ने क्या पूछा, what are these, ये क्या है, है ना। तो नितिन कहता है these are my shoulders, ये मेरे शोल्डर्स हैं। और कितने शोल्डर्स होते हैं हमारे, टू शोल्डर्स होते हैं। Well done. Then Nitin says what is this, Neha says this is my mouth. अब इज आया है तो एक ही चीज बतानी है, है ना। तो उसने माउथ को टच किया तो उसने क्या बोला, this is my mouth. Then Neha says what are these, ये क्या है। अब की बार भी हमें एक से ज्यादा चीजें बतानी है, तो कहेंगे Nitin says these are my ears, ये मेरे कान हैं। Okay, then Nitin says what is this, Neha says this is my mouth. Then Neha कहती है what are these, ये क्या है। नितिन कहता है these are my hands, ये मेरे हाथ हैं, ठीक है। Then last में नितिन फिर से कहता है what are these, ये क्या है। Then Neha कहती है these are my legs, ये मेरी लेग्स हैं, टांगे हैं, है ना। तो ऐसे ही आप भी अपने किसी भी बॉडी पार्ट को टच करके पूछ सकते हो अपने फ्रेंड से, ठीक है। Coming to next page, match the parts of the body with their pictures. यहाँ पे कुछ पिक्चर्स भी दी हैं और बीच में बॉडी पार्ट्स के नाम भी लिखे हैं, तो आपको उनको मैच करना है। तो सबसे पहले हम पिक्चर्स देख लेते हैं। पिक्चर में क्या है, this is hand, this is an eye, क्योंकि एक है तो उसको हम आई बोलेंगे, एक से ज़्यादा है, दो है तो उसको हम आईज बोलेंगे, ठीक है। ऐसे ही this is year, एक है तो ईयर बोलेंगे, दो होंगे तो ईयर्स बोलेंगे, ठीक है। Then next this is nose, this is, this is not a hand, ये हमारी आर्म है, बाजू है, है ना, इसको आर्म बोलेंगे। हैंड जो होता है वो ये ऊपर आ गया है, this is our arm.
Then this is feet, ये हमारा फीट है। Then नीचे देखेंगे क्या क्या है। This is head, क्योंकि इसमें बाल भी दिखाए हैं, है ना, तो ये हेड हो सकता है या फेस भी हो सकता है। देखते हैं ऑप्शन में क्या है। Then this is our leg, this is tongue, this is cheek and this is our mouth. तो इसको आप अपने आप से मैच करेंगे जो भी बॉडी पार्ट्स दिए हैं उनके साथ। हमने हाफ एक्सरसाइज कर ली है, हाफ को नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Bye bye, keep learning.